बच्पन में मैं कई साल दिली में भी बड़ा हुआ तो उदर पंजा का शौक था काफी सारे लोग को और दोस्तों को और कजन भाई लोग को सब को कई बार मिलने का स्टाइल ही होता था कि अगर कोई तगड़ा आदमी नजर आता था तो हमारे भाई लोग उनको बोलते थे कि बंजार लड़ाएगा वो एक दोस्ती करने का भी तरीका था और ताकत आजमाने का तरीका भी और मुझे लगता है यह एक ऐसा स्पॉर्ट है जो आम आदमी खेल भी सकता है और सीख भी सकता है और एक आम आदमी को जोड भी सकता है और इसके लिए आपको ज्यादा ट्रेनिंग वगरा जो बाकी स्पोर्ट में जैसे क्रिकेट बैट चाहिए या गलव चाहिए हर चीज चाहिए टेनिस के लिए हो इस sport के लिए ज्यादा कुछ आपको equipment की जूरत नहीं है एक table पे कई सारे लोग practice कर सकते हैं तो ये एक आम आत्मी का भी खेल है जिसमें आम आत्मी इसको practice करके अब खुर्स ताकत का भी है, टेकनीक का भी है लेकिन इसमें जो भारत है वो जुड़ सकता है सार में तो ये इसलिए मुझे अच्छ लागा कि इसका Indian नाम भी है एक पंजा जो है वो हिंदुस्तानी भारतिय नाम है तो एक तरफ से arm wrestling international भी बहुत वे में से एक तरफ से जो पंजा है वो इंडिया में चाहे सब कोई गाओं का बच्चा हो चाहे बहुत बड़े शहर का बहुत बड़ा बिजनिसमेन वो सब जानते हैं कि पंजा का खेल क्या है और जो बेसिक रूल है कि हाथ पकड़के दूसरे का हाथ नीचे करना है वो रूल सब को समझ में आता है जैसे फुटबॉल में सब को मालू है कि जो बॉल है वो दूसरे के निट में जाना चाहिए तो इसमें भी सिंपल जो बेसिक रूल है वो सब को मालू है कि हाथ दूसरे का हाथ आपको दूसरी तरफ करना है यह जो प्लेयर्स में यह कंपटिक्शन में कितने स्टेट का प्लेयर स्याख खेलते हैं? Mostly सारे ही स्टेट्स जो लास्टाइम जो नैशनल्स हुए थे और इसा से भी 30 प्लेयर गए थे और लास्टाइम जो हमने रैंकिंग टॉर्नेमेंट किया था उसमें 400 प्लेयर पुरे इंडिया से आये थे अपी बार और भी होंगे क्योंकि उस वक्त हमने दिली में क्या था और दिली में उस वक्त रायेट सी हुए थे और करोना आने वाला था तो उस वक्त थोड़े से कम वह लेकिन अब की जब करेंगे तो अमको यह है कि 800-900 प्लेयर पूरे इंडिया से हर स्टेट से 800-900 प्लेयर रैंकिंग टोर्निमेंट के लिए आएंगे मैं ओरिसा के जो प्लेयर है उनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे देखी ओरिसा ने अपने आपको एक स्पोर्टिंग डेस्टिनेशन तो बना दिया दुनिया में हम सब जानते हैं कि वह एक ऐसा डेस्टिन जो स्पोर्ट्स को बहुत प्रमोट करते हैं और इसा की प्लेयर भी बहुत हैं बहुत ही इन फैक्ट कली हम दो प्लेयर से मिले हम चाहेंगे कि वह प्लेयर को और पुश करें और प्रमोट करें बहुत ही अच्छी है कि हमाराança पार्टनर में इंडियन आप्टनेल्ग व्ग काटक से, तो हमारा ये भी प्लान है कि अर भी इसको प्रमोट करना है, यूति के एल इंडिया की फिट्नेस है, quindi तो हम चाहते हैं कि औरिसा में और भी जो नीचे लेवल पे जो यूथ है उनको और भी परमोट किया जाए और उनको और भी हमारे साथ इसमें जुड़े साथ में तो इसमें हमारे साथ इंडिया नाम रेसलिंग फेडरेशन और इसमें के दार सारंगी जी बहुत अच्छा वो कर रहे हैं साथ में जुड़के और अभी आपकोर्स हम चाहते हैं कि और इसा में एक हम इवेंट करें जल्दी ताकि और इसा में और भी जितने हैं उसे भी और भी पॉपिलर और भी लोग हमारे साथ जुड़ें